उत्रप्रदेश के इटावा में खाद आपूर्ती विभाग ने राशन डीलर को हिरासत मिल रही थी बताया जा रहा था कि राशन डीलर कार्ड धारकों को मिट्टी का तेल नहीं दे कर उसे ब्लैक में बेच दिया करता था जिसके चलते लोगों को ठीक तरह से तेल नहीं मिल पाता था इस बात की शिकायत की गई तो राशन डीलर के ट्रैक्टर में पेट्रोल की जग है मिट्टी का तेल पाया गया हना की गाओं के लोगों का कहना है कि जिलापूर्ती अधिकारी की मिली भगत से ही ये सारा गोरकधंदा चल रहा है इस मामले में जब जिलापूर्ती अधिकारी से बात की गई तो उन्होंने कैमेरे के सामने कुछ भी बोलने से इंकार कर दिया